ले जी, आज की ये बहुत ही जल्दी क्विक एंड इजी बनने वाली sweet dish मैंने बनाई है। आप लोग भी लाजमी ट्राई करें और इसकी कंप्लीट recipe देखें।
अच्छा जी, तो जो मैंने बनाई थी अपनी sweet dish दावत पे, ठीक है, वो मैंने सिर्फ इन चीज़ों से बनाई थी, ठीक है। ये सैंडविच ब्रेड, ये जी मिल्क, और ये थी हमारे पास ओलपर की क्रीम। आप मिल्क पैक की भी ले सकते हैं, जो भी आपको बेस्ट लगे आप ले सकते हैं। और जी ये हमारे पास थे पिस्ता, और ये ठहरे एक मिनट ब्लर होगी, और कुछ बादाम, और ये था हमारे पास कस्टर्ड। मतलब कि मेन जो काम था ना, मेन जो काम था वो सिर्फ इन्हीं चीज़ों का था। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। अब जी recipe मैंने शूट कर ली थी। मैंने कहा जी मैं अपनी दावत के बाद जो मेरी डिमांडिंग जो होंगी ना रेसिपीज़, उनकी मैं आराम सुकून से recipe बना लूँगी, लेकिन शेयर मैं अपनी वाईटी फैमिली के साथ कुछ देर बाद करूँगी। तो ठीक है, आप लोग चाहें तो आप अपने हिसाब से बादाम ले सकते हैं, अपने हिसाब से पिस्ता ले सकते हैं, और जी अपने हिसाब से आप इसमें जो है ना चीनी चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं। मैंने चीनी ऐड नहीं करनी क्योंकि जी मैंने इसको जो है ना क्रीम भी आपको पता है मीठी होती है, उसके अलावा जी मैं ओलपर दूध यूज़ कर रही हूँ तो आपको पता है कि इसमें भी कुछ हद तक जो है ना वो मिठास होती है। अब जी मैं ओलपर का दूध इस वजह से ले रही क्योंकि एक तो ये गाढ़ा होता है, ठीक है, और दूसरा इसमें ऑलरेडी जो है ना थोड़ी बहुत शुगर जो है ना, मतलब मीठा जिसको बोल लेना, इसका टेस्ट होता है। और जी ब्रेड हमने सैंडविच इस वजह से लेनी है क्योंकि जी हमने जो उसके रोल बनाने हैं ना वो हमें थोड़े बड़े साइज़ में चाहिए, इस वजह से मैंने सैंडविच ब्रेड ली है। अब ये सारी चीज़ों का हमने sweet dish बनानी है, सारी इन चीज़ों को मिक्स करके तो हम लोगों ने एक recipe बनानी है। अब वो जी कंप्लीट recipe मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले जो है ना हमारा मेन काम इस दूध का है, यानी कि इस दूध को जो है ना हमने करना है बॉयल। इसको जी हमने थोड़ा सा पकाना है, ठीक है, और पकाने के दौरान हमने इसमें जो है ना ये कस्टर्ड पाउडर मिक्स करके तो इसको थोड़ा सा गाढ़ा करना है ताकि इसको फ्रिज में हम लोग ठंडा एक नाइट के लिए तो हम इसको स्टे करें। अगर आप लोग जल्दी बनाना चाहते हैं तो अभी आपको पता है कि विंटर है, विंटर में आप इसको दो तीन घंटे पहले भी बनाकर फ्रीज़ कर सकते हैं, इतना नहीं। लेकिन मैंने recipe शूट करनी थी तो जिसकी वजह से मैं इंतज़ार कर रही थी कि मैं आराम सुकून से अपनी बच्चे वगैरह सारे सो जाएंगे तो मैं recipe शूट करूँगी।
तो चलते हैं अब recipe की तरफ और मैं आपको बना कर दिखाती हूँ कि मैं इससे क्या बनाने वाली हूँ। वैसे तो आपको थंबनेल से पता चल जाना है, लेकिन फिर भी हम ट्विस्ट डाल रहे हैं ना, तो चलते हैं अब अपनी रबड़ी जो है ना वो हम तैयार करते हैं दूध से, क्योंकि हमने उसको फ्रीज़र में ठंडे होने के लिए वन नाइट के लिए स्टे करना है। बाकी जो इनका काम है ना रोल का, ये हम जो है ना वो सुबह करेंगे, लेकिन आपको recipe जो है ना वो कंप्लीट ही मिलेगी इंशाल्लाह। तो ये देखें मैंने ले लिया दूध, तकरीबन मैंने चार कप दूध लिया, ठीक है। ऑल पर दूध जो था ना, ये वाला जो मेरे पास था ना, ये मैंने तकरीबन चार कप दूध लिया, ठीक है। अब जी मैं इसमें डालने लगी हूँ इलायची, ठीक है। आपकी मर्ज़ी, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना चाहते तो कोई मसला नहीं है। अब मैं इतनी आहिस्ता इस वजह से बोल रही हूँ क्योंकि टाइम देखें <laughs> सवा दो हो गए हैं और सारे जो हैं वो सो चुके हैं, ठीक है। अब मैं इसमें इलायची डालती हूँ और दूध को जो है ना थोड़ा एक बॉयल आएगा, एक बॉयल आएगा, फिर उसमें ना साइड पे ये मैंने कस्टर्ड जो पाउडर था ना इसको मैंने अलग से दूध में मिक्स करके तकरीबन दो चम्मच इसमें एक कप में, यही वाले चार कप मैंने दूध के लिए हैं और यही वाला एक कप में मैंने दो चम्मच ये कस्टर्ड पाउडर डाले हैं, जस्ट कलर चेंज के लिए, क्योंकि मैं तैयार कर रही हूँ रबड़ी, ठीक है। मैं रबड़ी तैयार कर रही हूँ अभी फ़िलहाल, क्योंकि इसको रात को मैंने ओवरनाइट छोड़ना है, तो इसलिए मैं ये आपको रबड़ी का मेथड बता रही हूँ, ठीक है। तो ये इसका बॉयल आता है, तब तक हम इसमें इलायची डालते हैं। और मैंने इसमें कोई भी शुगर जो है वो ऐड नहीं किया। अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं जो चीनी बिल्कुल भी जो है वो इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ, ठीक है। अब ये जी वीडियो को क्या हुआ जी, ब्लर हो गया। चलो ठीक है, ये चार कप दूध है, इसमें मैं इलायची डालती हूँ, दो तीन इलायची डाल देती हूँ और क्या उसको कहते हैं, इसके एक बॉयल आने तक इसका वेट करते हैं, ठीक है। देखिए जी मैंने आपको कहा था ना बॉयल, बस एक इसको बॉयल आने देंगे, ठीक है। बड़ी मज़े की खुशबू आ रही है, आप लोग ये लाजमी घर में ट्राई कीजिएगा, बड़ी मज़े की बनेगी और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है sweet dish, ठीक है। ये जी हमारी रबड़ी हो गई है ऑलमोस्ट रेडी। अब जी इसमें मैं डाल देती हूँ ये जी थोड़े से बादाम। अब आप प्लीज़ मेरे चूल्हे को इग्नोर कीजिएगा क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला, इंशाल्लाह मैं सुबह इसको साफ़ करूँगी। तो ये देखें जी अब इसमें हमने डाल दिए बादाम, ठीक है। अब जी हम इसको थोड़ी देर और करते हैं। ये देखें जी अब हमने, क्योंकि ये हमारी रबड़ी है, फ्लेम देख लें आप, बिल्कुल मैंने जो है ना वो कम की हुई है। अब एक बॉयल इसको आ गया, ठीक है। अब ये जो हमने मिक्स किया हुआ था ना कस्टर्ड पाउडर, कस्टर्ड फ्लेवर, ठीक है। किचन में बहुत बुरा हाल हुआ है, मैं फ़र्स्ट टाइम ऐसे recipe शूट कर रही हूँ, ठीक है। अब जी इसमें पल्स ना आ जाए, इस वजह से मैं ये थोड़ा थोड़ा करके ऐड करती जाती हूँ, ठीक है। तो ताकि जो है ना एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मैं शूट कर रही हूँ, तो प्लीज़ मेरी इस एफ़र्ट को ज़ाया ना जाने दीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। चलें जी, अब मैं इसमें बाकी का जो है वो भी डालती हूँ ताकि थोड़ा सा थिक जो है ना वो हमारा हमारी रबड़ी जो है ना वो हो जाए, इसका कलर भी चेंज हो जाए। तो चलें अब मैं इसको मिक्स करके फिर मिलती हूँ आपको। अच्छा जी, मैंने डाला था मैंगो फ्लेवर। अब हम इसको तकरीबन जो है ना तीन से चार मिनट और इसको पकाएंगे। जैसे ही थोड़ा सा भी ये देखें ना पानी की तरह, जैसे ही थोड़ा सा ये गाढ़ा होगा तो हम जी इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे, ठीक है। अब जी इस तरह से ये अभी इसकी है थोड़ा सा तो आ जाए। अगर आप देख लें, अगर आपने इसमें शुगर ऐड करनी है तो आप कर सकते हैं, मैंने नहीं की क्योंकि जी आपको पता है दूध में भी थी और अभी उन बाहर कुत्ते भौंकी जान देने भौंकी जान देने, क्योंकि जी रात का टाइम है और मैं क्या करूँ अब। टाइम मैंने आपको दिखा दिया, सवा दो हो गए हैं। और बस जी थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाता है तो फिर हम इसका फ्लेम बंद कर देंगे और फिर देन हम इसको ओवरनाइट फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे, ठीक है। बाकी का जो प्रोसीजर है वो मैं सुबह करूँगी, जो मैंने Malai Roll बनाने हैं वो भी फिर मैं आप लोगों के साथ कंप्लीट इसकी जो है ना वही एज़ यूजुअल फाइनल लुक <laughs> आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। चलिए जब मैं इसको थोड़ी देर पकाती हूँ, इसको थोड़ा गाढ़ा कर लूँ ऐसे जी। आपने बस तीन से चार मिनट चम्मच लगातार इसमें जो है ना हिलाना। बड़ी मज़े की इलायची की भी खुशबू आ रही है और जी कस्टर्ड की भी बड़ी मज़े की खुशबू आ रही है, ठीक है। तो चलें अब मैं ज़रा ना इसको थोड़ा सा पका लूँ, क्योंकि एक हाथ से कैमरा पकड़ा एक हाथ से मैं चम्मच हिला रही हूँ तो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा है, लेकिन कोई नहीं। मैंने कहा जी कोई नई recipe है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, ठीक है। तो चलें जी अब थोड़ा सा इसको थिक होने देते हैं, ठीक है जी। देखिए मेरा गंदा सा डर्टी सा चूल्हा <laughs> जो कि हमने कर दिया है बंद, ठीक है। ये देखें जी ये थोड़ा सा जो था ना वो गाढ़ा हो गया था। अब मैंने कहा इसमें ठंडा होना है तो ये मज़ीद थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। अब जी बिल्कुल एंड पे जो है ना, जो मैंने आपको क्रीम दिखाई थी ना, ये ये वाली क्रीम, ठीक है, इतनी सी जो है ना ये देख लें छोटी सी ये है, ये इसमें हम क्रीम डाल के मिक्स करके और इसको फ्रीज़र में ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। बाकी सुबह उठ के फिर इसके जो अंदर की मतलब मलाई रोल्स है ना वो हम सुबह बनाएंगे, ठीक है।
तो वो हम सुबह बनाएंगे। अब मैं इसमें ये क्रीम मिक्स करके और इसको रख देती हूँ, ठीक है।
अच्छा जी, तो नेक्स्ट डे हमारा जो था वो स्टार्ट हो गया था माशाल्लाह से। तो मैं आपको फिर से दोबारा करती हूँ वेलकम, सुबह बखैर, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आप सब की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो लें जी, जब नेक्स्ट डे हमारा दिन जो था ना वो शुरू हुआ ना, तो हमने एक पैन लिया। पैन में हमने थोड़ा सा जो था ना वो ऑयल डाला। आपने देखा कि मैंने कितना ऑयल डाला है। और जी उसमें हमने डाला दूध, दूध डाल के हमने साथ में डाल दिया खोया, ठीक है। अब खोए को जो है ना हमने पतला कर लेना, इतना उसको तकरीबन पतला करना है कि जो हमारे ब्रेड के ऊपर जो है ना आराम से जो है ना उसकी एक लेयर बन जाए। अब जी ये मीठे की जो recipe है ना ये मैंने कहाँ से देखी और कहाँ से मेरे माइंड में आई और क्यों मैं यही वाली जो डिश है वो बना रही हूँ। तो ले जी पहले आप देख लें खोए की एक जो है वो थिकनेस मैंने कितनी रखी हुई है, ठीक है। बिल्कुल आपने बस इतनी इतनी सी रखनी है और इसको छोड़ना नहीं है, वरना इसमें अगर बबल्स वो सॉरी वो आ गई ना, गिल्टियाँ सी बन गई ना, तो फिर बड़ा टाइम लगना जे उन्होंने ਕੱਢਣ 'ਚ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਦੁੱਧ ਪਾਉਣਾ ਪੈਣਾ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਖੋਇਆ ਪਾਉਣਾ। ਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ, ठीक है। चम्मच आपने इसी तरह ही हिलाते रहना है। लें जी, अब यहाँ पे हमने ली थी अपनी सैंडविच ब्रेड, उसके हमने जो थे ना ये साइडों के किनारे जो थे वो हमने काट लिए थे। काट के और इसको जो है ना आप लोग सुखा के और इसके आराम से जो है ना ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। फिर जी हमने पहले अपनी ब्रेड ली, ठीक है, उसको इस तरह से जो है ना वो हमने प्लेन बिल्कुल कर लेना है, बिल्कुल ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਬਹਾ ਦੇਣਾ ਅਸੀਂ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਉਹਨੂੰ ਦਬਾਣਾ है ना कि वो ਜਿਹੜਾ है ना आराम सुकून ਨਾਲ पतली हुई है, यानी कि मोटे से हमने उसको कर देना है पतला, ठीक है। उसकी स्मार्टनेस जो है ना वो हमने इस बेलने के साथ जो है ना वो निकालनी है। तो ले जी हमने देखिए इसके ऊपर खोया लगाया, खोया देखिए कितना ज़बरदस्त, कितनी अच्छी इसके ऊपर लेयरिंग आ गई है। फिर जी हमने आराम आराम से इस तरह से इसको रोल करना है, रोल करके और हमने अपनी डिश में रख देना है। अब जी ये recipe मैंने सीखी थी वन एंड ओनली अपनी फेवरेट KitchenwithAmna, जो कि हमारी यूट्यूब पे बहुत अच्छी अच्छी ज़बरदस्ती recipe बनाती है। मैं मोस्टली जितनी भी चीज़ें बनाती हूँ ना मैं उनकी ही फॉलो की हुई recipe बनाती हूँ। तो जब मैंने ये दावत की थी ना तब उसे एक दिन दो दिन पहले उन्होंने अपनी ये bread malai roll जो थे ना वो recipe लगाई थी। तो मैंने कहा जी मैंने फटाफट से वो सारी चीज़ें मैंने देखी लिखी और मैं जाकर लेकर आई और मैंने कहा जी अब मैंने दावत पे यही बनानी है, इसीलिए मैंने उनकी ये recipe चुराई है और उनकी recipe जो है ना वो मैंने ट्राई की है। तो फिर जी उस तरह से हमने ये जब बना ली, ये जो हमने रात को अपनी रबड़ी बनाई थी ना, फिर हमने इसको इसके ऊपर ऐसे डोल देना है, ठीक है। हमने पहले तो आराम आराम से डोलना है, इस वजह से कि हमारे ब्रेड के अंदर ना इसका सारा जो जूसी जूसी सा फ्लेवर है ना वो चला जाए। ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅੰਨ੍ਹੇ ਵਾਹ ਇਹਦੇ ਤੇ ਰੋੜ ਲੈਣਾ, ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖਣਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਲੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚੰਗਾ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਰਬੜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋੜ ਦੇਣਾ है। <laughs> कंजूसी नहीं करनी ज़्यादा सारा जो है ना इसके अंदर, क्योंकि ब्रेड है ना तो ये बहुत जल्दी ऑब्जर्व कर लेते, इस वजह से आपने कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें जो है वो रबड़ी ऐड ऑन करें, ठीक है। ले जी फिर हमने उसके ऊपर डाल दिए थी पिस्ते बादाम बदूम डाल दिए, बादाम डाल के हमने इसको रख दिया फिर से फ्रीज़र में। हमने कहा थोड़ी सी ठंडी हो जाए, हालांकि ठंड थी लेकिन जी फिर भी हमने कहा जी चलो थोड़ी सी कूल कूल हो जाए, कूजी कूजी सी हो जाए, मज़ा आएगा। क्योंकि आपको पता है इस तरह की जो sweet dish होती है ना वो अच्छी लगती है अगर थोड़ी सी ठंडी हो तो। ले जी ये थी मेरी आज की recipe जो कि उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। आप लोग भी लाजमी घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा। अब जैसे मैंने अपनी फेवरेट जो है क्या उसे कहते हैं उनसे ये recipe सीखी थी, उनकी उन्होंने कहने अपने फेवरेट शेफ़ ला लो या जो मर्ज़ी ला लो, उनसे ये मैंने सीखी थी। तो आप लोग भी लाजमी घर में ट्राई कीजिएगा, बड़ी ज़बरदस्त बनती है, ਬਹੁਤੇ पैसे भी नहीं लगते तो मैं कहनी हाँ बड़ा मज़ा आता। सब मेहमानों को ये बड़ी पसंद आई थी, डिफरेंट थी और सब ने जो थी ना इसकी बहुत तारीफ़ की थी। फिर जी जब हम लोग शाम को ये सर्विंग कर रहे थे ना, फिर जी ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਾਂਦੀ ਵਰਕ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਬੜੀ ਵਹੁਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਸ਼ਿਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। तो ले जी मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अल्लाह हाफिज़।